हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello, जय हिंद आप सभी को भाई, मैं VINEET Tiwari faculty of CSAT आपका स्वागत करता हूँ StudyIQ IAS Hindi पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि इधर हमने कुछ क्लासेस ली थी और जिसमें मैंने अभी रिसेंटली नंबर सिस्टम में रिमाइंडर थ्योरम का कुछ मैंने आपको बताया था, ओके। और आज उसी के बारे में, उसी के आगे मैं आज थोड़ा सा कुछ Unit Place से रिलेटेड क्वेश्चंस कराता हूँ आपको, ठीक है। और Unit Place से रिलेटेड कुछ अच्छे क्वेश्चंस कराता हूँ और कुछ आपके प्रीवियस ईयर मैंने जैसे मैं आ चुके हैं उस टाइप के भी क्वेश्चन। अब देखिए Unit Place के क्वेश्चन मैंने कराने के लिए आपको तरीका पता था, ये क्वेश्चन था और आज लंबी क्लास नहीं होगी, 10, 15, 20 मिनट की क्लास है और इम्पॉर्टेंट है, इतने में ही मैं बहुत सारी बातें आपको बता दूंगा, ठीक है। एक और बात बता दूं मैं कि ये मेरा ईमेल आईडी है। अगर आपको कोई भी StudyIQ से रिलेटेड कोई भी बैच वगैरह के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो vineet.tiwari@studyiq.com पे मेल कर सकते हैं। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है विनीत तिवारी मैथ्स, ओके। और कोई भी आपको बैच वगैरह परचेज करने के लिए तो मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए VT live code का इस्तेमाल करें। सेपरेट CSAT का बैच या P2I batch करना होगा तो आप VT live code का ही इस्तेमाल करें, ओके। अब देखिए मैं आपको एक बार देख लूँ, चलिए ये क्वेश्चन है, मान लीजिए इसका Unit Place आपको बताना है तो इकाई का स्थान होता है, ओके। अब इकाई का स्थान बताने के लिए सबसे सिंपल तरीका होता है, मैं कोई भी अगर दे रखा हो, जैसे 2 4 6 4 है ना, का पावर 1 7 9 3 दे रखा है, ठीक है। तो आपको Unit Place बताने के लिए आपको सिंपल क्या करना चाहिए, तो सिंपल आपको क्या करना है कि Unit Place बताने के लिए लास्ट वाले डिजिट से आपको मतलब होना चाहिए और पावर में लास्ट के 2 से, ठीक है। मतलब कुल मिला के 4 का पावर 93 हो गया, ठीक है, 4 का पावर 93, ओके। इसका और इसका क्या होगा, इसका तरीका अगर जो लोग Unit Place का कॉन्सेप्ट नहीं जानते तो इसी चैनल पे Unit Place की क्लासेस चली है, आप उसमें भी जाके देख सकते हैं और बेहतरीन तरीके से कॉन्सेप्ट मैंने बता रखा है। आज थोड़ी सी प्रैक्टिस के लिए मैं इसमें प्रैक्टिस क्वेश्चंस करा रहा हूं, तो उसको एक बार देख लीजिए। फिर इसमें भी मैंने बताया था आपको क्या कराया था कि जैसे कि हमेशा पावर में क्या है, यहाँ पे बेस में हमें बस बेस लास्ट वाले नंबर से मतलब होना चाहिए, पावर में लास्ट के 2 से, ओके। और इसका क्यों होना चाहिए, इसका रीजन मैंने उस क्लास में बताया था। कभी भी इकाई का स्थान बताना हो ऐसे क्वेश्चन में तो ऐसे ही करेंगे। ये एक हो गया, पावर में लास्ट के 2 से मतलब, ठीक है। और फिलहाल अगर देखेंगे 4, अब इस जो भी पावर है उसको 4 से डिवाइड करिए, मतलब 93 को 4 से डिवाइड करेंगे मेरे भाई तो 4 का मल्टीपल हो गया, वैसे तो 92 होता है, आप डिवाइड करेंगे 2 बार में हो गया 8 आ गया, और यहाँ पे 1 आ गया, 3 आ गया, और ये 3 बार में हो गया 12 आ गया, और यहाँ पे 1 आ गया, ठीक है। तो मतलब एक रिमाइंडर बचा, तो जो रिमाइंडर बचता ना, जो भी रिमाइंडर बचता बस वही 4 का पावर 1 कर लेंगे, ठीक है। यहाँ कितना हो गया, 17 को डिवाइड करेंगे, 17 को 4 से डिवाइड करेंगे, वैसे 5 का Unit Place कुछ भी करेंगे 5 ही आता है, ओके।
तो जो भी पावर है ना आप उसको 4 से डिवाइड करिए, जो भी रिमाइंडर आएगा बस उसको रख लीजिए। जैसे 4 था, 4 का ये इसको डिवाइड किया 4 से तो हमारा आ गया था 1 आ गया ना, 1 से फल आ गया, तो बस इसको 1 को ऊपर रख लेंगे। और फिर 5 का वैसे Unit Place कुछ भी करेंगे 5 ही होता है। देखो 5 का पावर 1 5 होता है, 5 का पावर 1 5 होता है, 5 का पावर 2 कितना होता है 25 होता है, मतलब 5 ही Unit Place पे आएगा। 5 का पावर 3 होता है 125 होता है, मतलब 5 ही आएगा। 5 का पावर 4 कितना होता है तो ये भी हमारा 625 आएगा, 5 ही आएगा। तो Unit Place में हमेशा 5 ही आता है। ओके, अब आगे अगर बात करो मेरे भाई तो इसका देखिए 1 का 1 का 1 ही होता है। अब 4 गुणे 5 क्या हो गया, 4 गुणे 5 20 का 0 आ गया, तो इस क्वेश्चन का आंसर unit place 0 आएगा। इस टाइप के कुछ क्वेश्चन मैं लिख देता हूँ आपको कि देखिए कि मान लीजिए 278 का पावर 5 4 इंटू 323287 का पावर 4239 इंटू 573 का पावर 2873, ठीक है। अब इसका Unit Place क्या आएगा जरा बताइए आप लोग, ठीक है। ठीक है, अब इसमें देखिए क्या हो गया, तो मैंने बताया था बेस में लास्ट वाले डिजिट से मतलब होना चाहिए, पावर में लास्ट के 2 से, इसमें 2 ही है। बेस में लास्ट वाले डिजिट से मतलब होना चाहिए, पावर में लास्ट के 2 से, ठीक है। बेस में लास्ट वाले डिजिट से, पावर में लास्ट के 2 से, ठीक है। अब ये आ गया 8 का पावर, ये 54 हो गया, इंटू क्या हो गया 7 का पावर 39 हो गया, इंटू 3 का पावर 73 हो गया, ठीक है। अब उसके बाद से मेरे भाई अगर ध्यान से देखेंगे तो इसको पावर को 4 से डिवाइड करिए, तो 54 को 4 से डिवाइड करिए, या तो आप ऐसे समझ लीजिए या तो ऐसे करिए, 4 से 4 एक में 4 हो गया और यहाँ पे 1 4 आ गया, फिर 4 2 4 3 12 हो गया, यहाँ पे आ गया हमारा 2 आ गया, मतलब हमारा रिमाइंडर 2 बचा, मतलब 8 का पावर 2 लिख लेंगे। अब वैसे ही देखो ये करना नहीं होता, आप थोड़ा सोच के इमेजिन करेंगे तो 4 के पहाड़े में हर एक 20 का मल्टीपल 4 का मल्टीपल, जैसे 20 होता है 4 का पहाड़े में आता है, 40 आता है, 60 आता है, 80 आता है, ये आता है। अब 40 तक तो 4 का पहाड़ आ गया, 40 में 4 44, 4 48 भी 4 का मल्टीपल हो गया, 52 हो गया, 48 में 4 जोड़ेंगे 52 हो गया, 52 से कितना ज़्यादा है, 2 ज़्यादा है, तो मतलब 2 लिख लिया हमने, ठीक है। ऐसे ही करेंगे, मान लीजिए 39 है तो 36 4 का मल्टीपल होता है, 36 से कितना ज़्यादा है, 3 ज़्यादा है, तो ये 3 लिख लेंगे। ये कितना ज़्यादा है तो ये हमारा कितना ज़्यादा है, तो ये हमारा 72 मल्टीपल होता है, 72 मल्टीपल होता है 4 का, उससे कितना ज़्यादा है, 3 1 ज़्यादा है, तो 3 का पावर 1 हो गया। अब 8 का पावर 2 होता है, 64 होता है, 64, 7 का पावर 3 होता है, तो अब अगर आपको नहीं पता 7 का पावर 3 तो ऐसे कर लीजिए, 7 गुणे 7 49 का 9 हो गया, कैरी 49 का मतलब हमें इससे मतलब नहीं है, Unit Place वाले से 9 गुणे 7 63 हो गया, 63 का 3। अगर आपको डायरेक्ट पता है, अगर आपको डायरेक्ट पता है तो 3 3 इसका 3 ही Unit Place आएगा, तो 3 ही Unit Place आएगा तो इसका 3 हो गया।
64 का 4 हो गया और इसका 3 हो गया, तो 3 गुणे 3 हो गया हमारा 9, 9 गुणे 4 हो गया हमारा 9 चौके 36 हो गया, तो हमारा 36 आंसर है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है हमारा 36 है। ओके, अगला क्वेश्चन लिखता हूं मैं कि 5 4 3 2 का पावर 89 इंटू 4 2 8 का पावर 42 इंटू 7 3 9 का पावर 84। 84 की जगह मैं लिख देता हूं आपको 87 87। ओके, इसका Unit Place जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए आप लोग, जल्दी जल्दी बताइए। और यही एक रूल है, पावर बेस में लास्ट वाले डिजिट से मतलब होना चाहिए, पावर में लास्ट के 2 से। ओके, अब इसके पावर में 2 2 तो दे ही रखा है, 2 ही डिजिट दे रखा है, मतलब हमें पावर में कट कैंसिल करने की जरूरत नहीं है, बस बेस में लास्ट के लास्ट वाले डिजिट से लास्ट वाले डिजिट से, मतलब ये हो गया 2 का पावर 89 हो गया, ये हो गया हमारा 8 का पावर 42 हो गया, और ये हमारा होगा 9 का पावर 87 हो गया। ठीक है भाई। अच्छा, पावर को हम डिवाइड करेंगे 4 से, 4 से डिवाइड करेंगे तो 80 4 का मल्टीपल होता है। मैंने बोला ना 20 के पहाड़े वाले नंबर सभी 4 के मल्टीपल होता है, 20 40 60 80, ये मल्टीपल 80 मल्टीपल हो गया। 80 से कितना बड़ा हो गया तो 80 80 80 4 84, 84 4 हो गया हमारा 88, तो 88 तक 4 का मल्टीपल तो एक्स्ट्रा हो गया 2, मतलब 2 का पावर 1 हो गया। गुणे ये इससे जस्ट छोटा क्या हो गया, इससे जस्ट छोटा 4 का मल्टीपल हो गया 40, 40 से कितना ज़्यादा 2 ज़्यादा, तो 8 का पावर 2 हो गया। और ये इसका जस्ट छोटा 4 का मल्टीपल क्या हो गया 84, 84 से कितना बड़ा 3 बड़ा, मतलब 9 का पावर 3 आ गया। ठीक है, अब 9 का पावर 3 नहीं पता तो आप ऐसे कर लीजिए, 9 गुणे 9 गुणे 9, 9 गुणे 9 होता है 81 का 1 हो गया। ठीक है, और 1 गुणे 9 हो गया 9, तो 9 आ गया। अगर आपको इसका पता है 729 क्यूब होता है, मतलब 9 ही आएगा। तो फिलहाल ये इसका तो 9 आ गया, 8 8 64 का इसका unit place 4 आ गया, इसका 2 ही आ गया। तो फाइनली करेंगे 9 चौके 36 का, 36 का 3 हटा दो 6 ही, हमेशा Unit Place लेके चलेंगे। फिर 6 गुणे 2 हो गया 12, 12 हो गया, 12 का आंसर आ गया, 12 का 2 आ गया, Unit Place ये 2। ठीक है, तो 2 हमारा इसका आंसर आ गया। क्लियर है मामला? बोलिए ना, इसका बताइए आप, इसमें बताइए इसका क्या आंसर आएगा, जल्दी से आप लोग बता दीजिए। ओके, चलिए इसका आंसर क्या हो गया, मैंने बोला 1 2 4 का पावर 3 7 2 था, फिर इसका था 1 2 4 का पावर 3 7 3 था, मतलब बेस में लास्ट के 2 से, बेस में लास्ट वाले डिजिट से, पावर में लास्ट के 2 से, बेस में और पावर में लास्ट के 2 से, मतलब यही क्वेश्चन हो गया 4 का पावर 72 और प्लस 4 का पावर 73। अब एक बात समझिए, जैसे इस 72 को डिवाइड करेंगे ना 4 से तो कंप्लीट डिवाइड हो गया। एक बात समझिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन को एक यही बच रहा होगा, पावर को 4 से डिवाइड करना है, 4 से डिवाइड करेंगे तो 4 एक में 4 हो गया, यहाँ पे 3 आ गया, 2 आ गया, 4 8 है 32 आ गया, ये 32, ठीक है, कैंसिल हो गया। अब कुल मिला के अगर कुछ भी रिमाइंडर नहीं बच रहा है तो इस केस में 0 मत ले लेना, कुछ भी नहीं बच रहा है तो उस केस में यहाँ पर रिमाइंडर 4 लेके चलेंगे, ये 8 की जगह 7 बार ही लेके जाएंगे, ये 28 आ गया। मतलब एक बात समझिए कि पावर पे कोई ऐसा नंबर आ जाए लास्ट के 2 डिजिट में जो 4 का मल्टीपल हो, तो इस केस में हम क्या करेंगे, 4 का मल्टीपल हो तो उस केस में हम क्या करेंगे मेरे भाई कि पावर 4 को कंसीडर करेंगे, पावर 4 मतलब ये कंप्लीट डिवाइड हो गया, मतलब 0 रिमाइंडर बचा तो 0 नहीं रखेंगे। हालांकि मैं क्या कहा था, जितना रिमाइंडर बचेगा उसको पावर में रख लेंगे, लेकिन अगर 0 बचेगा तो इस केस में विशेष ध्यान रहे, इसमें 0 नहीं रखना है, पावर 4 कंसिडर करना है। इसको डिवाइड करेंगे तो 72 मल्टीपल है, एक्स्ट्रा कितना बच गया 1 72 से, तो 4 का पावर 1। अब 4 का पावर 4 नहीं पता है तो कोई बात नहीं, हम ऐसा करेंगे 4 गुणे 4 गुणे 4 गुणे 4 कर लेंगे, ठीक है। 4 चौका 16 का 6, 4 चौका 16 का 6, 6 गुणे 6 हो गया 36 का 6 आ गया, तो हमारा 6 आ गया, इसका तो 6 आ गया, ठीक है। और इसका क्या आ गया, 4 का पावर 1 4 हो गया, तो 6 और 4 हो गया हमारा 10 आ गया। 10 का unit place 0 हमारा आंसर आ गया, ठीक है। 10 का कितना आ गया मेरे भाई, 0 आ गया। एक ऐसे ही क्वेश्चन मैं देता हूँ, 3 2 4 का पावर 24 इंटू 7 8 9 का पावर 36, 2 3 6 4 फिर इंटू 2 9 8 का पावर 7 8 5 2, ठीक है। ये मान लीजिए इस क्वेश्चन का आंसर है। तो देखिए अब इसमें क्या होगा मेरे भाई, तो इसमें सिंपल है कि हमेशा क्या है, लास्ट वाले डिजिट से मतलब होना चाहिए, पावर में बेस में लास्ट वाले डिजिट से, पावर में लास्ट के 2 से मतलब होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन में बेस में लास्ट वाले डिजिट से, पावर में लास्ट के 2 से, ओके। अब ये 4 का पावर 24 हो गया मेरे भाई, ओके। अब गुणे हो गया 9 का पावर ये 64 हो गया, फिर इन्हें 8 का पावर 52 हो गया, ठीक है। अब देखिए अब इसको पावर को डिवाइड करेंगे तो सभी 4 के मल्टीपल दे रखे हैं, तो जो भी मैं अगर मैंने बोला जैसे 24 को डिवाइड करेंगे 4 से तो ये 4 6 बार 24 हो गया और ये ख़त्म हो गया, मतलब ये सभी के सभी क्या होंगे, 4 से मल्टीपल वाला ही दे दिया मैंने नंबर। तो 4 का मल्टीपल होता है मतलब हम पावर 4, मतलब रिमाइंडर 0 बचता है, इस केस में हम पावर 4 ही रखते हैं। इसका भी 9 का पावर 4 आ गया, इसका भी 8 का पावर 4 आ गया, ठीक है।
अब इसमें किसी का नहीं पता है तो 4 गुणे 4 गुणे 4, इसको ऐसे लिखेंगे 4 गुणे 4 गुणे 4 गुणे 4 कर लेंगे, ठीक है। तो इसका हो गया 4 चौके 16 का 6, 4 चौके 16 का 6, 6 गुणे 6 36 का हो गया 6 आ गया, ठीक है, 36 का 6 आ गया। फिर 9 4 बार है तो इसको लिखेंगे 9 गुणे 9 गुणे 9 गुणे 9 हो गया, तो 9 9 81 का 1 आ गया, 9 9 81 का 1 आ गया। तो 1 गुणे 1 कर लेंगे, इसका unit place तो 1 ही आएगा, तो इसका 1 आ गया। 8 8 गुणे 8 गुणे 8 गुणे 8 कर लेंगे, 8 का पावर 4 इसका हो गया, तो इसका क्या करें 8 अठाई 64 का 4, 8 अठाई 64 का 4, 4 गुणे 4 हो गया 16 का 6 हो गया, तो इसका 6 आ गया। तो फाइनली ये मल्टीप्लाई करके पूछा गया तो 6 गुणे 6 हो गया 36 हमारा आंसर है, ठीक है, 36 का। फिर आंसर इसका unit place हमसे पूछा, इकाई का स्थान हमेशा लास्ट वाला होता है। इसका कॉन्सेप्ट मैंने आपको कराया था, ठीक है, अच्छे से। एक मैं होमवर्क देता हूँ, 3 2 8 का पावर 7 2 5 4 इंटू 3 7 8 5 का पावर 5 6 कर लीजिए का पावर 72 इंटू 5 4 3 का पावर 83। इसका unit place आप बताइए, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और कल से क्लासेस लाइव होंगी आपकी स्टार्ट, ओके। और ये था आपका, और आज की क्लास थोड़ी छोटी रही, और मुझे पता है कि ये रिकॉर्डिंग वीडियो है, छोटी ही रखा। और कल की क्लास से थोड़ी सी, कल की क्लास या कल के बाद से जितनी भी क्लासेज होंगी उसका ड्यूरेशन थोड़ा बढ़ा लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.